हेलो गाईस, स्वागात है आप सभी का मेरी यूटूब चैनल में दोस्तो कोशीका जीवों की सररशनात्मक एवं कारियात्मक इकाई है प्रिध्वें में विभिन परकार के जीव पाए जाते हैं जिन में विभिनताय होती है प्रत्रेंजीयों का सरीष एक सुक्ष्मतम इकाई द्वारा निर्मित होता है जिसे कोसिका कहा जाता है दोस्तो कोशिका को वेग्यानिक रूप से साइटो कहा जाता है तथा इसका अध्यन साइटो लोजिक घालाता है तो दोस्तो बने रेजियन तक आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे कोशिका क्या है कोसिका की खोज लगवक आस्थ से 535 साल पहले राबा ठुक नामक विज्ञानिक ने की थी उन्होंने बोतल के कारके की एक पतली पर्थ का अध्यन किया जिसमें मदुमक्की के चत्ते जैसा कोष्ट पाया इस कोष्ट को उन्होंने कोसिका या सेल नाम दिया मगर दोस्तों लिवेन होक ने सन 1684 में सरोपर्थम जिविद कोसिकाओं का अध्यन किया कोसिका मुक्कता दो परकार के होते हैं पहला है प्रोकेरियोटिक कोसिका या पादब कोसिका दूसरा योकेरियोटिक कोसिका या जन्दू कोसिका तो आईए दोस्तों इन्हें एक एक करके समझते हैं पहला है यूकरियोटिक कोशिका या पादब कोशिका दोस्तों इन कोशिकाओं में केंदरग नहीं पाया जाता जिवान जों तथा दील हरी सेवा लोग में मुख्यता ऐसी ही कोशिकाओं पाया जाती है दोस्तों इनका आकार एक से लेकर 10 माइक्रो मीटर तक होता है दूसरा है यूकरियोटिक कोशिका या जन्तू कोशिका इन कोशिकाओं में केंदरग पाया जाता है कोशिका में केंदरग के चारों और केंदर जिल्ली पाया जाती है इनका अकार एक से लेकर सव माइक्रोमेटर तक होता है दोस्तों किसी भी कुसिका में मुक्ता है कुसिका भित्ति, कुसिका जिल्ली, राइजोसॉम, माइक्रोकॉंड्रिया, गॉल्जीकाई, राइजोसॉम ये सब पाया जाता है तो दोस्तो आईए इन्हें एक एक करके समझते हैं पहला है कोसिका भिष्टी दोस्तो यह केवल पादब कोसिका में ही पाया जाता है यह सेलूलोज का बना होता है सेलूलोज कोसिकाओं को जिसे दाकरती एवा मकार परदान करता है दोस्तों जिवानू ता कोसिका भित्ती इल्टी डोगलेन का बना होता है इस अगला है कोसिका जिल्ली दोस्तों कोसिका के सभी अंग एक पतली जिल्ली के अंदर घिरे हुए होते हैं जिसे कोसिका जिल्ली कहा जाता है या एक सेमी परवेबर जिल्ली होती है इसका कारे कोशिका के अंदर जाने वाले वा बाहर जाने वाले पदार्थों का निर्धारन करना होता है गाइस अगला है राइबोसोम राइबोसोम को सर्वप्रथम पादब कोशिका में रॉबिंसन एवं ब्राउंस ने सन 1903 में देखा तथा जन्तु कोजिका में जीई पेडाई ने सन 1905 में देखा तथा 1958 में रावर्ट ने इसका नाम राइबोसोम रखा यहां राइबोनुक्लियस अमल या आरेने नामक अमल वा प्रोटीन से बनी होती है इसे प्रोटीन का फैक्टरी कहा जाता है क्योंकि इसी में प्रोटीन का निर्मान होता है दोस्तो अगला है माइटोकॉंड्रिया इसकी खोज अल्टमेन नामक वैग्यनिक ने सन 1806 में किया था यहां कोशीका का स्वसनिस्थल है इसको कोशीका का पावर हाउस कहा जाता है यहीं पर सभी परकार के कारबनिक पदार्थों का आउक्जिकरन होता है जिससे कोशीका को उर्जय मिलती है अगला है गौल्जीका इसका खोच केमिलो गौल्जी नमाक फेगनिक ने किया था यहां चोटे चोटे ट्यूप्स के गुरूप से मिलकर बने होते हैं यहां पर प्रोटीन वा अन्यपदार्थों का पैकेजिन किया जाता है यहीं कोशिका भीतियवं राइजोसोम का निर्मान करती है गाइस अगला है राइजोसोम इसकी खोज डीडू डूबे नामाक वग्यानिक ने की थी इसका प्रमुकाम है किसी बाहरी पदार्थों को पहचानना वह उसे नश्ट करना दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट सेयर तथा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एन नेक्स्ट वीडियो किस टोपिक में चाहिए कमेंट में ज थैक यू